सुबह से शाम तक हर तरफ कोरोना कोरोना सुनाई दे रहा है ऐसा में जय गोमाता सुनाई दे और सल्षित स्विवर से मेरे गुजारिश है के घर में रहें और साथी गोमाता के सानिद्य में रहें गोमाता के दूद, दही और गी का सेवन करें जो की A2 क्वालिटी रहता है जो हमारी इम्मुनिटी को भी बूश्ट करता है और जो गोपालक मित्र गाये पालना चाहते हैं उनके लिए आज के वीडियो में गाये की मिलकिंग दिखाऊंगा आप अंततक वीडियो को देखिएगा ये गाये सेल के लिए भी अवेलेबल है कंप्लीट डिटेल दूँगा अंततक वीडियो को देखेंगे तब भी सारी जानकारियां आप व्यूवर्स के साथ शेयर कर पाऊंगा नमस्कार दोस्तों आप देख रहे हैं फार्म टोक और मैं जैपाल सिंग राठोड खाली बाल्टी देख सकते हैं आप हर घर देशी गोवंस हर खूटे देशी गोवंस इस मुहिम को पूरा करने के लिए मिलकिंग दिखा रहा हूँ अगर आज आप इस चैनल पर नहीं हैं हमारे इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं एक देशी गोवंस लाकर उसका पालन पोशन कर पाएं और साथ ही अपने परिवार के लिए एटू क्वालिटी का दूद सिवन करने के लिए घर में ही ले पाएं अंतर तक वीडियो देखिएगा ये गाये सेकिंड लेक्टेशन में हैं दूसरे ब्यात के अंदर है साइवाल और हर्यानवी नसल की मिश्रन से एगाये अच्छी दूद छमता है और कीमत बड़ी वाजिब डिमांड की गई है इस गाये के लिए 34,000 रुपे 34,000 रुपीज फिक्स प्राइज डिमांड की गए हैं जिसे चोहान डेरी फार्म के ओनर पाली चोहान जी सेल के लिए अवेलबल करवा रहे हैं विलेज 16 जेड डिश्टिक्ट सिरिगंगानगर राजस्थान के रहने वाले हैं इनके मुबाइल नमबर 960284300 इन मुबाइल नमबर पर संपरक करके गाय के बारे में आप पूरी जानकाई ले सकते हैं या विजिट करकर इस गाय की दो समय तीन समय की मिलकिंग अपने आथ से करकर देख सकते हैं विजिट करना पोसिवल नहीं है तो वीडियो कॉल करके इस गाय की दो समय की मिल्किंग जरूर से जाचे परके हैं बारत के हर डिश्टिक के अंदर ये गाय की ट्रांसपोर्ट फेसिलिटी अविलिबल है दूसरे ब्यात में और ब्यायवे आज 6 दिन हुए हैं 11 लीटर के आसपास 10 से 11 लीटर के आसपास दूद अभी तयार है गाय आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर से बताइएगा और जो कीमत डिमांड की गई है इसमें बार्गेनिंग नहीं की जा सकती तो आप बार्गेनिंग के अलावा ट्रांसपोर्ट, फेसिलिटी और चार्जेस के बारे में जानकारी जरूर से ले लें आशा करता हूँ जो गाय आपको दिखाई है वे पसंद आई होगी पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और गोपालक मित्रोगिशा शेयर करना ना बुलें धन्यवाद दोस्तों